नमस्कार, सोशल संवाद में स्वागत है। मैं शशि भूषण। आज दिन भर झारखण्ड में मीडिया और लोगों के बीच में चलती रही ब्रेकिंग को लेकर सूत्र सूत्र सभी खेलते रहे कि जो झारखण्ड के मुख्यमंत्री हैं Hemant soren, उनकी सदस्यता गई या नहीं गई, चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगा या नहीं लगा, इस बात को लेकर चर्चा गर्म रहा। ये पिछले दो दिनों से ये कहानी चल रही है, लेकिन सुबह से शाम हो गई। पत्रकार जो है सीएम आवास से राजभवन तक वो दौड़ लगाते रहे, राजभवन के बाहर कभी तो कभी सीएम आवास के बाहर। ये कयास लगाने के लिए कोशिश होती रही कि आखिर Hemant soren जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, उनकी इस्तीफा हो रही है या नहीं हो रही है। सूत्रों के हवाले से बीच-बीच में खबर भी आती रही, हालांकि वो सूत्र कौन से थे ये बताते रहे कि भाई, अ, कभी उन्होंने ये बताया कि मुख्यमंत्री की सदस्यता चली गई, रद्द हो गई है, लेकिन उन्हें चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध नहीं लगा है। लेकिन इससे बड़ी बात हम आपको जो कहने जा रहे हैं और बताने जा रहे हैं सदस्यता और प्रतिबंध को लेकर, उस पर मेन बात वह है जो आप और हमें सबको ये जानने में रुचि है कि आखिर झारखण्ड में होने वाला क्या है। हालांकि ऐसी स्थिति तो पिछले जब से सरकार बनी है तब से यहाँ पर ऐसी स्थिति बनी हुई है। हर दो महीने में सरकार जाने वाली है, नई सरकार आने वाली है, तमाम तरह के अनुमान लगाए जाते रहे हैं। लेकिन हालांकि ऐसे करते करते आज तीन साल पूरे होने वाले हैं। अब बात सदस्यता पर हम करते हैं। ये मान के चलिए फैसला जो भी है, राज्यपाल चौबीस घंटे बाद, छत्तीस घंटे बाद कल करें, परसों करें, लेकिन मान के चलिए कि ये केवल ऑफिस ऑफ प्रॉफिट और सदस्यता तक ही ये बात सीमित नहीं रहने वाली है। अगर बात इतनी तक सीमित होती तो फैसला कब का आ गया होता और bjp इतना सोचती समझती नहीं या इतना शोर नहीं मचाती। ये मान के चलिए कि केवल सदस्यता, हालांकि अभी तक जितने लोगों ने ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के मामले में फंसे थे, चाहे उनके ऊपर आरोप लगे, सभी ने इस्तीफा दिया, चुनाव लड़ा और फिर से जीत कर आ गए। लेकिन यहाँ कहानी सिर्फ उतना ही नहीं है। मामला यह है, संवैधानिक रूप से देखें तो जो चुनाव आयोग ने सदस्यता रद्द करने के लिए रिकमेंडेशन कर दिया है, इसमें कहीं भी कोई किंतु परंतु नहीं है। मतलब सदस्यता को लेकर कोई असमंजस नहीं है, सदस्यता तो रद्द होनी है, ये मान के चलिए। बात उससे इतर है। बात इतना भर है कि क्या चुनाव लड़ने पर क्या प्रतिबंध लगेगा, क्या राज्यपाल मुख्यमंत्री को बर्खास्त करके राष्ट्रपति शासन लगा देंगे। बात इसकी है, चिंता इसकी है। तो मान के चलिए कि सदस्यता के साथ प्रतिबंध लगना तो इसलिए कि जब ही जैसे ही मामला राज्यपाल जो है इस बात का कि भाई जो ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मामला था, क्या इसमें जो व्यक्ति है भ्रष्ट आचरण का दोषी है या नहीं है, तो क्या उस पर Hemant soren जो मुख्यमंत्री हैं, इसलिए कि जो आरोप है आपको पता है कि उन्होंने खुद का मंत्री रहते हुए, उस विभाग का सर्वे सर्वा रहते हुए और आवंटन खुद के नाम पर कर लिया है, तो दोषी कहीं ना कहीं तो है। अब जहां तक भ्रष्ट आचरण के है सवाल है, तो ये राज्यपाल के विवेक के ऊपर निर्भर करता है और राज्यपाल वही करेंगे जो केंद्र के द्वारा से उन्हें निर्देश मिला होगा। आपको पता है कि राज्यपाल दो दिन पहले कल ही जो है वो दिल्ली से आए हैं, उससे पहले आपने गृह मंत्री से मिलते हुए उनका तस्वीर भी देखी होगी। तो इसमें कहीं कोई शक नहीं है और डाउट नहीं है। और जितने लोग भी सूत्रों के हवाले एक बात बड़े चैनल ये चला रहे हैं और बता रहे हैं आपको, ये केवल सदस्यता जारी है, चुनाव लड़ने पर कोई प्रतिबंध नहीं है, तो मान के चलिए कि सारी बातें गलत है, या वो भोले लोग हैं या वो bjp को समझ में नहीं रहे। इतनी आसानी से अगर ये बात अगर होती तो फैसला कब का आ गया होता। बात सिर्फ उतनी नहीं है, बात इतना है कि मान के चलिए कि उन्हें किसी ना किसी जो मुख्यमंत्री हैं उन्हें रोकना है, उन्हें चुनाव से रोकना है, मकसद वो है। तो ये मान के चलिए कि केवल सदस्यता नहीं बल्कि प्रतिबंध भी लगेगा। वो प्रतिबंध कितना होगा, एक साल का होगा, दो साल का होगा, इसलिए कि अधिकतम पाँच वर्ष तक लगा सकते हैं, लेकिन लगना तय है। ये मान के चलिए फैसला में इसीलिए देरी हो रही है, या तो bjp Jharkhand के लोगों का मूड भांपने की कोशिश कर रही है या समझ रही कि इस फैसले का क्या इससे फ़ायदा होगा या नुकसान होगा, क्या कुछ होगा, ये तमाम आकलन चल रहे हैं और इसलिए चिंतन मनन चल रहा है और इसलिए कोई जल्दीबाजी, इसलिए ये तमाम जो चैनल हैं, तमाम लोग हैं, पहले भूमिका तैयार किया जा रहा है और अच्छे तरीके से इसके बाद देखिएगा फैसला आएगा। तो एक बात स्पष्ट है, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि मामला केवल सदस्यता तक नहीं है, सदस्यता तो जा रही है, लेकिन इतने सस्ते में छोड़ने वाले जो केंद्र की राजनीति है वो नहीं है। तो इसलिए विपक्ष जो है उस तमाम रणनीति रणनीति भी अपने तरीके से वो तैयार बैठी है। हमें लगता है इसलिए कि ये बातें जब से निकल के आ रही हैं, यूपीए के तमाम जो विधायक हैं, तमाम जो सदस्य हैं वो इंटैक्ट हैं और वो भी इस बात को समझ रहे हैं, जान रहे हैं और इसीलिए आप देख रहे हैं कि एक दिन में दो-दो बार बैठकें हो रही हैं। वो भी नाजुकता समझ रहे हैं, बस वहाँ से निर्देश आने की देरी है, क्या कुछ होता है उस पर देखना होगा। लेकिन वो तमाम सूत्रों की जो हैं बातें वो गलत साबित होने वाली है। तो आप देख रहे थे सोशल संवाद और उसके साथ आप ताज़ा अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। आपकी क्या राय है इस खबर पर, आप क्या मानते हैं, आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।